कांग्रेस पार्टी के मुख्या के तोर पे हम सब कांग्रेस के कारी करताओं के साथ कंधे से कंधा मिला कर हर परिस्तिती में सुख में अच्छे में और बुरे में पूरी द्रड़ता से कांग्रेस के विचार को आत्मसाथ करके विपक्ष की भूमी का निभाते हुए निडर्ता से अपना कारी करते रहे। सांतियों, मुझे ग्या थे वो पल, वो समय, जब सिंधिया जी ने कांग्रेस पार्टी को के सरकार गिराई थी, तब भी कांग्रेस का एक एक कारी करता, कमल नाज जी के विचार और उनके नेतरुत के नीचे खड़ा था, एक एक उस समय, मेरे जिसे कई परिवार के साथी, हर तरीके से कंधे से कंधा मिला कर, कमलाजी के विचार को आत्मसाथ कर रहे थे कांग्रेस के विचार को आत्मसाथ कर रहे थे अन्तो गत्वा मैं आप सबसे अन्रोद करना चाहता हूँ जो खबरे हैं निराधार है कोई किसी प्रकार की वो भावना कभी सपने में आप सोच सकते हो कि इंद्रा जी का तीसरा बेटा कांग्रेस छोड़ सकता है कभी सपने में भी ये विचार आ सकता है कि अभी दो महिने पहले जिनके नेत्रोत में हमने चुनाव लड़ाए कि कांग्रेस का कारी करता अपनी जान अड़ा कर उनको मुख्यमंत्री बनाने के लिए अपना सब कुछ निछावर करता रहा क्या उनको छोड़ने की बात कमल लाजी कर सकते हैं कभी सपने में भी आप सोच सकते हैं कि जब सिंद्या जी जा रहे थे सरकार गिरा रहे थे तब हमारे जैसे लोग पुलिस के और उनके गुंडों के डंडे खा रहे थे कमल नाजी को मुख्य मंत्री बनाने के लिए जगे जगे वो हमें छोड़ के जा सकते हैं कांग्रेस पार्टी को छोड़ के जा सकते हैं मैं फिर से जैसा की अफवाएं हैं राज सबा का चुनाओं में अशोक सिंग जी का नाम कांग्रेस पार्टी में आधरनी कमल नाजी ने प्रस्तावित किया था और उसी के आधार पर हम सब विधायकों ने भी किया था हमारे पूरे नेत्रत ने एक साथ मिल के किया था और सर्व सम्मती से अशोग सिंग जी को राजसभा भेजा गिया और यही कारण है कि वो एक मात्र कांग्रेस के उम्मिदवार आप सब के बीच म तो मैं फिर से ये खबरे निराधार है और मैं मानता हूँ कांग्रेस का एक एक कारी करता जो विपक्ष की भूमी का हमें निभाने को लेकर जनता का जनादेश मिला है उसमें द्रड़ता से लगेंगे बहुत जल्दी जो कांग्रेस पार्टी ने मिनिमम सपोर्ट किसानों की लागू की है जो सपोर्ट प्राइज किसानों की भावना उनके अधिकार छेत्र में ग्यारेंटी के रूप में दी है मिनिमम सपोर्ट प्राइज एक ग्यारेंटी है इसकी इसकी भावना कांग्रेस पार्टी ने व्यक्त की है इसके कारिक्रम जारी हो रहा है और मैं मानता हूँ कि सभी परिवार के यहां उपस्तित पत्रकार बंदूओं जनलिस्ट भाईयों आप सब को अन्रोध की ब्रह्मित जानकारियों से बचे धनिवाद मैं मानता हूँ कि उस कांग्रेस के प्राचीन विचार धारा के इतिहास के मद्दे नजर कर रहा हूँ जिसको कामन लाजी ने आत्मसाथ किया था धन्यवाद